Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे और अपना ध्यान रख रहे हैं। और जैसा कि न्यूज़ आ रही है कि कोविड वापस आ चुका है इंडिया में भी और कुछ शहरों में ज़्यादा ही फैल रहा है, तो प्लीज़ अपना ध्यान रखें, अवेयर रहें और अपने आसपास के लोगों को भी अवेयर रखें। मास्क एंड सैनिटाइज़र आपको ज़रूर यूज़ करना है। कुछ लोगों की सोच होती है कि अरे इससे तो कुछ नहीं होता, अरे हमें कुछ नहीं होगा। इसका जीता जाता एग्जाम्पल हमारे घर में भी हुआ कि मम्मा ने जब मेरे ब्रदर को बोला कि बेटा ज़रा ध्यान रखना <laughs> तो उन्होंने बोला अरे ऐसा कुछ नहीं होता है। <laughs> इसीलिए तो उनको भी ज़रा डांट लगाई गई है। तो मुझे लगा मैं आप लोग को भी कह दूँ, वैसे मैं सभी चैनल पर अवेयरनेस फैला रही हूँ इस चीज़ को लेकर। <laughs> ऑलराइट, तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखें और कोशिश करें जब जब भी आप बाहर जाएं एक एक सैनिटाइज़र का बॉटल अपने पास रखें। हालांकि नहीं होता है कभी कभी ये सब कुछ, एंड सैनिटाइज़र के साथ साथ आप लोग मास्क भी यूज़ करें। देखिए अच्छा है। और अभी तो न्यू ईयर आने वाला है तो सब लोग पार्टी की तैयारी कर रहे होंगे, आप लोग कहीं बाहर जाएंगे, जितना ज़्यादा ध्यान रखेंगे इन सब चीज़ों का आपके और आपकी फैमिली के लिए अच्छा होगा। ठीक है, चलो ठीक है, हम रीडिंग करते हैं आपके लिए। आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स देखेंगे हम, ठीक है, ओके। साथ ही हम देखेंगे एंजल्स के मैसेजेस आपके लिए। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कीजिएगा नेक्स्ट रीडिंग हम किस टॉपिक पर करेंगे, ओके। कमेंट सेक्शन को मैं बताइएगा। और हम एक चीज़ मैं सभी चैनल पर करने वाली हूँ, मुझे आज आज ही एक्चुअली ये आइडिया आया है। वैसे तो हम कोशिश करेंगे अब हम लाइव जाएं और आप सभी के क्वेश्चन का आंसर दें, मतलब आपके सवालों के जवाब दें और लाइव के थ्रू। और अभी क्या होगा, मैं कोशिश करूँगी इस चीज़ का, मैं जो भी मैं बोलने जा रही हूँ लाइव तो मैं डेफिनेटली आने वाली हूँ आप लोग के क्वेश्चन के आंसर देने के लिए, लेकिन मैं सभी का एक एक कमेंट सेक्शन से एक एक मैसेज चूज़ करूँगी वीकेंड के ऊपर, ठीक है। कोई एक डे में डिसाइड करूँगी, उस पर मैं एक क्वेश्चन पिक करूँगी और उस पर्सन के उस क्वेश्चन का मैं रीडिंग के थ्रू आंसर दूँगी, मतलब नाम नहीं लूँगी, लेकिन डेफिनेटली मैं उनका आ, उनके मैसेज का वहाँ पे उनके कमेंट के, उनके क्वेश्चन का, उनके प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताकर यहाँ पर। तो इसलिए जब भी आप कोई भी कमेंट करेंगे आप मुझे ध्यान रखिएगा कि ये कमेंट आपका ही है, क्योंकि मैं ना तो आईडी और ना नाम नहीं लूँगी, क्योंकि ये वीडियोस बहुत सारे लोग देखते हैं, लेकिन अपने कमेंट का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है।
ये कार्ड ज़्यादा हैं लेकिन सीधे आए हैं तो मतलब यूनिवर्स ये मैसेज आपको देना चाहते हैं, इसलिए हम ये सभी कार्ड्स लेंगे। I hope आपको बात समझ आ गई है। लाइव भी हम लेंगे और दूसरा हम क्या करेंगे, दूसरा हम ये करने वाले हैं कि हम वीकेंड के ऊपर वीक में एक बार, मतलब पूरे वीक के जो भी वीडियोस होंगे, जो भी वीडियोस होंगे, जो भी मैं अपलोड करूँगी, उसमें से आ, उन सभी वीडियोस में से एक कमेंट में सेलेक्ट करूँगी और उनका मैं आंसर करूँगी। ठीक है, चलिए ठीक है, ओके। ये मैं सभी चैनल पर करने वाली हूँ अपने, ओके, ऑलराइट। और हम बहुत जल्द एक चैनल और स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम क्रिस्टल्स के बारे में और हीलिंग के बारे में आपके साथ डायरेक्ट जुड़ सकेंगे और ठीक है, ऑलराइट। देखिए, आपके पार्टनर की अगर मैं फीलिंग्स की बात करूं तो इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा मिस तो कर ही रहे हैं आपके पार्टनर को, या तो आपको या आपके पार्टनर को है ना हेल्थ इश्यूज़ होंगे। हो सकता है आप में से किसी के पैर में चोट लगी हो या बैक पेन हो, आपको चलने में प्रॉब्लम हो रही है, या फिर आपके पार्टनर को ये प्रॉब्लम हो रही है। आप वेट कर रहे हैं और वो भी आपके पास आने का वेट कर रहे हैं। ओवर थिंकिंग कर करके हो सकता है आपने अपनी हेल्थ ख़राब कर ली है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। ओवर थिंकिंग कभी नहीं करनी है किसी भी चीज़ को लेकर, ठीक है, ऑलराइट। चलिए, हम्म, तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, आपके पार्टनर की current feeling, उसके साथ ही हम एंजल आंसर्स भी देखेंगे और वो एंजल आंसर्स आपके लिए होंगे। तो जब भी आप रीडिंग देखते हैं, आप कोशिश किया कीजिए कि पॉजिटिविटी को आप रखें अपने पास और नेगेटिविटी को रीडिंग देखने के टाइम पर या उससे पहले रिलीज़ कर दिया करें, क्योंकि नेगेटिविटी का हमारी लाइफ में कोई काम नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ने के लिए एक कदम आगे बढ़ा चुके हैं। आ, उनकी फैमिली में या आसपास उनके कोई दो लोग उनकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिनके से उन्होंने आपके बारे में बात की है। यहाँ पर मुझे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है। दोनों अलग-अलग हो सकता है रिश्तों में बंधे हुए हों, लेकिन दूरियाँ थोड़ी सी मुझे दिखाई दे रही हैं। ओके, दूरियों के साथ साथ मुझे एक चीज़ और दिख रही है आप लोगों के बीच में, मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवाई गई हैं। हो सकता है अगर आप मैरिड हैं तो गलत फहमियाँ डलवाई गई हैं आप दोनों के बीच में। ओके, और हाँ, और आग, आगे क्या होगा मैं बताती हूँ आपको। ये पर्सन एक स्टेप आपकी तरफ आने के लिए ले चुका है। जो भी दूरियां थी, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, जो भी नेगेटिव था आप दोनों के रिश्ते के बीच में, वो पूरे तरीके से ख़त्म होने वाले हैं। वो दूरियां ख़त्म होने वाली हैं। अब ओके, क्यों ख़त्म होने वाली हैं अब वो दूरियां? क्योंकि अब आपके पार्टनर की विश है कि वो इस प्यार को आगे बढ़ाएं आपके साथ। कहीं ना कहीं दूसरों ने आपके पार्टनर के आ, कहते हैं ना बैक बिचिंग के कान भरे काफ़ी ज़्यादा, और आपके पार्टनर कुछ इस तरीके के थे कि वो बातों में आ जाते थे कि चलो ठीक है, शायद ये लोग इतने लोग कह रहे हैं तो हो सकता है। अब वो इतने लोग शायद प्लानिंग करके आपके बारे में कुछ बुरा बोल रहे हो, पर वो किसी ने कुछ बोल दिया, नेगेटिव कह दिया तो वो उसी की बात में आ गए, फिर उन्होंने आपकी तरफ एफर्ट नहीं लिया, इस एनर्जी में थे। लेकिन अब आपके पार्टनर ने सोचने समझने की क्षमता बढ़ी है, तो वो क्या कर रहे हैं, अभी दूसरों की बातों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, जो पॉजिटिव लोग हैं उनके साथ डिस्कस कर रहे हैं आपकी तरफ आगे बढ़ने के लिए। दूरियों को अब नज़दीकियों में बदलने चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर लवर्स का कार्ड आया है जो कि साफ हमें बताता है कि आपके रिलेशनशिप में एक emotional emotional mental physical attraction है। इस ये सबसे अच्छा और पॉजिटिव रीज़न है कि आपके पार्टनर आपके पास आ रहे हैं, क्योंकि सोल आप दोनों की एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। मतलब जो एनर्जीज़ की मैं बात करूँ तो ठीक है, वो सारी चीज़ें पॉजिटिव हो रही हैं इस रिश्ते में। कुछ लोग ये पॉजिटिव होना चाहते हैं, कुछ लोग नेगेटिविटी ही अट्रैक्ट करते हैं, तो ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके थॉट्स के ऊपर। तो ये पर्सन आपके साथ जो दूरियां ख़त्म करना चाहता है, आपके पास आना चाहता है, प्यार जताएगा, प्यार बताएगा आपको कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ या प्यार करती हूँ। पहले आपको टाल देते थे, आपकी बात का जवाब नहीं देते थे, कमिटमेंट से घबरा रहे थे, नहीं दिया कमिटमेंट, वो सब चीज़ें हटाएंगे, अब आपके पास आएंगे। यहाँ पर कमिटमेंट के साथ साथ देखो ये पर्सन आ रहा है आपके पास, किस तरीके का कमिटमेंट है, ये शादी है। आप अपने हस्बैंड और वाइफ के साथ में लड़ाई झगड़ा हुआ है, इन लॉज की वजह से अननेसेसरी किसी भी बात के ऊपर आर्ग्यूमेंट हो गया है, तो अब आप दोनों के बीच में वो जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, वो जो दूरियां थी, वो सब ख़त्म हो रही हैं, प्यार की तरफ बढ़ रहा है ये रिश्ता। तो यूनिवर्स में ट्रस्ट दिखाओ, ठीक है। आप आज भी चाहते हैं कि ये रिश्ता आपके साथ पॉजिटिव हो जाए, ये पर्सन तभी आपकी रीडिंग देख रहे हो, तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ ही ये रीडिंग देखो। तो यहाँ पर ये पर्सन आ रहे हैं प्यार जताने के लिए, ऑफ़र करेगा ये पर्सन, क्या प्यार, प्यार में क्या ऑफ़र करेंगे आप, आपके साथ एक कमिटमेंट, एक शादी ऑफ़र करना चाहते हैं आपको, आपके साथ एक रिश्ते की नई शुरुआत करना चाहते हैं, यहाँ पे बैलेंस करना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी आएगी इस रिलेशनशिप में। जो एक कहते हैं ना, एक स्टेप ले चुके हैं, एक स्टेप बाकी है, तो वो एक स्टेप कहीं उलझन है, कोई और उलझन है जहाँ पर वो उलझे हुए हैं, कोई कन्फ्यूज़न है, कोई ऐसी बातें हैं जिन लोगों ने नेगेटिव किया था उन लोगों से निकल कर, अब उस नेगेटिविटी से निकल कर अब आपके पर्सन आपके पास पॉजिटिविटी लेकर आ रहे हैं, इस कन्फ्यूज़न को ख़त्म कर रहे हैं अब आपके पार्टनर, जिसकी वजह से वो आपके साथ प्यार और शादी में नहीं आ पा रहे थे। उस कन्फ्यूज़न को ख़त्म करके, ठीक है, कोई कन्फ्यूज़न लेकर नहीं आएंगे, सब कुछ पॉजिटिव लेकर आएंगे बहुत जल्दी। जिनके पार्टनर एक्शन नहीं ले रहे थे, आपको पता नहीं चल रहा था कि एक्शन लेंगे, उनके पार्टनर एक्शन लेंगे उनकी तरफ, ठीक है, पॉजिटिव होकर बहुत जल्दी एक्शन लेंगे। एक्शन लेने के बारे में काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपके पर्सन। अब हम आपके लिए यहाँ पर एंजल आंसर्स लेते हैं, ओके। देखते हैं एंजल्स हमारे व्यूवर्स के लिए क्या मैसेज देते हैं। ये मैसेजेस होंगे आपके लिए, ठीक है। ये तो जो हमने बताई है ये आपके पार्टनर की current feelings है, और ये जो हम बता रहे हैं अभी ये आपके लिए एंजल आंसर्स है, ठीक है। ओके, देखते हैं।
यहाँ पर कुछ बेहतर होने वाला है, देयर इज़ समथिंग बेटर, कुछ बेहतर होने वाला है आपकी लाइफ में। मैंने कहा ना, उम्मीद नहीं छोड़नी है आपको। हो सकता है काफ़ी समय हो गया हो, मैं समझती हूँ, लेकिन आज भी आपको होप है ना कि चीज़ें इम्प्रूव हो जाएंगी, मेरा पर्सन आ जाएगा। तो उसी पॉजिटिविटी के साथ मैं हमेशा बात करती हूँ, let go करना है आपको, ठीक है, अपनी हर सिचुएशन को जो नेगेटिव है। मैं हमेशा आपको इन सब चीज़ों के बारे में बोलती रहती हूँ, लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, मेडिटेशन है। हम आगे बात करेंगे कि आपकी लाइफ के लिए पर्टिकुलर एक एक पर्सन के साथ कि आपकी लाइफ में किस तरीके से आपको क्या करना चाहिए। मतलब आप बहुत सारे चैनल्स पे री-, रीडिंग और व्यूज़, वो रीडिंग्स देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, लेकिन आपको समझ नहीं आता आपके लिए क्या चीज़ सही है। हम उसी चीज़ पे आ, बात करेंगे, ठीक है। ओके, ठीक है। इम्प्रूविंग हेल्थ, अगर आप में से किसी की भी हेल्थ ठीक नहीं थी, क्योंकि फॉर इस कार्ड से मैंने ये बताया, इवन अगर आपकी फैमिली में भी किसी की हेल्थ इम्प्रूव नहीं थी, ठीक है, तो यहाँ पर हेल्थ इम्प्रूव होते हुए दिखाई दे रही है। बैलेंस कीजिए। आपके घर में अगर कोई बीमार है, कोई ठीक नहीं है, तो यहाँ पर आपको उनको बोलना है कि वो अपने चक्रा बैलेंस करें, ठीक है, मेडिटेशन करें। ओके, कम्युनिकेट क्लियरली। जब आपके पार्टनर आएंगे आपके पास, ठीक है, यूनिवर्स आपको आपके रिलेशनशिप के लिए, आपकी लाइफ, आपके करियर, सभी चीज़ों के लिए अपॉर्चुनिटी देने वाले हैं। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आने वाली है। ओके, जब आपके पार्टनर आएंगे आपके पास तो आपको क्लियर कम्युनिकेट करना है उनके साथ में, लेकिन ये बात का ध्यान रखिएगा कि कुछ भी नेगेटिव बात नहीं करेंगे आप उनसे, कोई पास्ट की बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई है रीडिंग और गाइडेंस भी मिली है। Let go करना है आपको सभी नेगेटिव चीज़ों को, पास्ट में जो भी नेगेटिव हुआ है, ठीक है। पर्सनल रीडिंग के लिए इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। Thank you for watching, God bless you guys, bye.